हेलो friends, आप सबका मेरे channel food fest with family and friends में स्वागत है। आंवले के फ़ायदे तो आप सभी लोग जानते ही होंगे। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। आंवला गुणों की खान है। इसमें विटामिन सी के साथ साथ आयरन, कैल्शियम, विटामिन ए और विटामिन ई, जो कि हमारे बालों और स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये हमारी आँखों और बालों के लिए तो फ़ायदेमंद है ही, इससे हमारी स्किन भी ग्लो करती है। ये एंटीऑक्सीडेंट है और ये हमारी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है। इसके जितने भी बेनिफिट्स गिनाए जाए कम हैं। चलिए ये सब तो हमें पता है, पर इसके कसौले स्वाद के कारण इसे डायरेक्ट खाना थोड़ा मुश्किल होता है। इसीलिए मैं लेकर आई हूँ ऐसी रेसिपी जिसे हम आसानी से बना सकते हैं और खा सकते हैं। AmlaFry बहुत ही टेस्टी बनता है, इसे बच्चे भी आराम से खा सकते हैं। हाँ, अगर बच्चों के लिए भी बना रहे हैं तो हरी मिर्च थोड़ा कम डालें। तो चलिए आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर मात्र पाँच मिनट में बनने वाला AmlaFry बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं सात से आठ आंवले, इनको अच्छे से धो लिया है। फिर हम इन आंवलों को प्रेशर कुकर में डालेंगे और आधा गिलास पानी डालकर इनको कुक होने के लिए आंच पर चढ़ा देंगे और दो सीटी आने पर आंच बंद कर देनी है और प्रेशर निकलने पर आंवलों को हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसका जो बचा हुआ पानी है उसे आप बालों को वॉश करने के लिए या फिर बालों में लगाने के लिए हिना भिगोते टाइम उसमें डालने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर हरी मिर्ची थोड़ा ज़्यादा ली है, आप चाहें तो कम कर सकते हैं। आंवला बॉयल होने पर अंदर से ऐसे खुलने लगता है, ये देखिए। इसी तरह से हम इसके सभी पीसेस अलग कर लेंगे और इनकी गुठलियों को हम निकाल कर अलग कर देंगे। ये देखिए, हमने सारे पीसेस अलग कर लिए हैं और मिर्च में हमने इस तरीके से लंबाई में चीरा लगा लिया है, पर यह नीचे से जोड़ी हुई हैं। अब हमें एक कढ़ाई में ऑयल गरम कर लेना है और उसमें एक चुटकी हींग डाल देंगे। फिर हम डालेंगे एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच राई दाना और इन्हें भून लेंगे। इनके भुनने पर हमें हरी मिर्च कढ़ाई में डाल देनी है और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब हम इसमें आंवले के पीसेस भी डाल देंगे और थोड़ी देर इन्हें भून लेंगे।
फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मतलब आधा चम्मच से थोड़ा सा कम, और फिर हम इन्हें भी भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच या स्वादानुसार नमक और उसे हम अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम कढ़ाई को ढक देंगे और आंच बिल्कुल धीमी रखनी है और लगभग दो तीन मिनट तक ऐसे ही पकने के बाद उसके बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और इसे हल्का सा चलाएंगे। ये देखिए हमारा Amla Mirchifry बनकर तैयार है। इसे आप अचार की तरह रोटी के साथ, पूरी के साथ या पराठे के साथ खाएं, या आप इसे दाल चावल के साथ भी खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा। और इसे आप फ्रिज में तीन से चार दिन तक आराम से रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपकी किचन की नेक्स्ट रेसिपी यही होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि रेसिपी कैसी लगी। Thank you.